कि हैलो फ्रेंट्स आपका हमारी चनल में स्वागति है आज जो पंडे वाले हम वह है दा क्यल्कुलस ऑफ फाइनाइड डिफरेंज परिमित अंतर कलन क्या होता है कोई भी हमारे पास जो फलन दिया होगा उसमें जो अंतर होगा अंतर होके जैसे फलन है वाइप वाइबर और जो हमारे पास वाइक्स प्लस है इस तरह साथ जाएगी जो इनका जो अंतर होता है उसका जो हम करते हैं उसको हम कहते हैं इसमें सबसे पहले हैं क्या पढ़ते हैं इसमें सबसे पहले भो आता फोर्वर्वर्ड डिफ्रेंज एंड स्वार्वर्ड डिफ्रेंज और इस फोर्वड डिफ्रेंज तह था फोर्वड ओपरेटर तो इसे प्रेफेर समझते हैं डिफ्रेसर और फोर्वड ओपरेटर क्या होते हैं अब जैसे कोई यह अपने पास य प्रावर एपक्स फुलन है अब एक्स की वैल्यू अगर एक्स की वैल्यू एक्स परावर ए है ए प्लस एच है ए प्लस टू एच है इस तरह चलते हुए है और यह प्लस एच तक जाती है क्योंकि हमारे पास परिमित अंतरकलन यानि कि फाइनाइट है यह यहां आप यह फ्लस टू ए इस तरह होंगे फ्रटसे हो एक्स यह है फ्लस टू एच है यह सभी हमारे पास आर्गूमेंट कहलाते हैं यह सभी शोचंत चरह है स्वेतन सरह जिनको हम आर्गुमेंट करते हैं और प्रेंट की तो मान है यह हमारे पास प्रेविश्ट्री कि यह एंट्र एंट्री कहलाती है कि अब अन्तर एंट्र ऐनका यहां प्ल तो यह हमारे पास कि अंतर का अंत्रालön ख्यालता है अब प्रहर्ट हम फोर्वर्ड डिफरेंस को केसे डिफाइन कर सकते हैं कि य वाइब एक्स बराबर एड्ट बराबर एप लगा था दो अंतर अंतर अपने पास यह फ़लन है यहां पर है fa and if a plus we are the neighbor the difference आगे का जुपद है उसमें से पीछे माइनस करना है तो fa plus h minus fa फिर्ज़ जामार पास फर्वर्वर्ड डिफ्रेंस होता है इसको मुझे जाय से भी शो करते हैं यह फ्रेंस फ्रवर डिफ्रेंस हो गया और यहां पर जो हम डेल एफ दिखा रहे हैं डेल एफ यह फोर्वर्ड ऑप्रेटर है अगर फ्रेट चैनलf a बराबर क्या सो करते हैं f a again from 2घा सू करना होगा दो इसकंक्राइब है ये प्लिस एज मैनेश ऑपरेटर है इसकी हमार पास प्रोपर्टिया कि अंदर मल्टिप्लाई हो जाएगा डेल एफ ए प्लस एच माइनस डेल एफ यह दोनों पर ऑपर अपर पर भी तो यह जाएगा अपने पास एफ इसका जो फॉर्फर डिफ्रेंस होगा यह प्लस टू एच माइनस एफ एफ प्लस एच अब इसका जो होगा इसका माइनस का सैन एफ ए प्लस एच माइनस एफ ए तो यह होगा है एफ ए प्लस टू एच माइनस टू एफ ए प्लस एच माइनस सोरी प्लस एफ ए यह होगा है फ्रेंस इसी प्रकार एफ एक्स इसी प्रकार हम एफ क्यूब निकाल सकते हैं एफ फोल निका सकते हैं इस तरह देल क्यूंट कि अब आपर क्या अपना वह देखते हैं तो इसका हमां इसका डिफ्रेंस रिख सकते हैं और डेल स्कौर एफए इसको लिख सकते हैं डेल F A plus 2H मैनस 2 F A plus H plus F A इसको लिख सकते हैं इस पर ऐपरेट करेंगे इसको इस पर ऐपरेट करना तो यह गोजाएगा अपने पास F A plus 3H मैनस F A plus 2H अपर इस पर ऐपरेट के हमने तो यह मानस तो 2 तो बारा जाएगा F A plus 2H बढ़ मैनस का सान होगा तो मैनस से प्रेस हो जाएगा प्लस F A P Plus H अब इस पर और प्रेंट के प्रेंट हमने यहां पर तो यह हो जाएगा F यह साथ मर्डोक नोफ म्निटिपलाई होगा A P Plus H माइनस F A तो फ्रेंट यह होगा है हमारे पास F A plus 3H minus 3 F A plus 2H minus 3 F A plus H minus F A यह हो गया फिर्स इसी तरह हम बाकी भी निकाल सकते है फिर्स हम यहाँ पर आगे हम यह एक operator पढ़ेंगे उसमें हम E को apply करेंगे E बराबर क्या होता है E 1 फिर्स यह बराबर वहाँ पर होगा जैसे F A लिखते हैं तो E F लिखेंगे तो F A plus H इसकी value होगी इस तरह से हम यह forward आगे हम define करेंगे उससे उसकी help से इसमें हम और भी सुदार करेंगे लेकिन यहाँ अब जो हम ज़र रहते हो इसी की ज़र होते है फिर हम आगे forward table बनाते है फिर्स यहां forward table बना रहे है फिर्स यहां पर टेबल यहां independent variable यहां पर जो entry होंगी फिर्स डिफ्रेंस होगा सेकेंड डिफ्रेंस होगा तो यह है प्लस हैं लेकल प्लस टू है इफ़े प्लस थ्री एच है यह प्लस फूर है यह हो सकती है यह हम आपन लेते फ़लन की गाल पर करते हों फे इस पे एफ एप फ़्स टू-एच ऑफ एप फ्लस ट्री एच है एफ एप प्लस सोड़ टू-एच है यहां यहां पर एच फ्री एच है एफ प्लस फॉरर एच यह वैल्लीउ है हमारे पास तो फिर्श्ट अप्लस नेख्स्ट में से और पीछ वाले तो त F A plus H minus F A ब्राबर इसको लिखते हैं डेल F A इस तरह यहां पर लिख सकते हैं F A plus 2H minus F A इसको लिख सकते हैं डेल F A इसको लिख सकते हैं F A plus 3H minus F A plus 2H तो इसको लिख सकते हैं F A plus 2H इस तरह यहां पर आजागा डेल F A plus 3H अब फ्रेंट्स हमें सेकंड अपरेटर निकालना है तो सेकंड अपरेटर निकालने के लिए क्या करना होगा मैं इस इन दोनों के बीच में डिफ्रेंस निकालना होगा इन दोनों के बीच में तो इन दोनों के बीच के डिफ्रेंस जो हो जाएगा वह आजाएगा हमारे पास डेल स्क्वैर F A इस तरह यहां पर आजाएगा डे स्कूर्फ एफ एफ प्लस एच इसका जाएगा डel q, dell स्कूर्फ happiness 2H, इसी तर यहाँ पर जाएगा डel q d fa, d d qfa plus h, जाब फैस डइज ड種 Rob-for-f elle nhà, प्रें स्क्वार f a ङै़ ब्लस हप्लस हब कज 理न हमने इनकाली थी, यह निकाली थी Del QFA बराबर यह था परे पास Del FA plus 2H minus 2FH minus FA या FA plus 3H इस वो Del QFA की value है Del FA plus 3H minus Del FA plus 2H minus 2 F A plus 2H plus 2 F A plus H plus F A plus H minus F A इसे तर है del square F A की value जो निकाली थी होती F A plus 2H minus 2 F A plus H plus F A इसे तर है सारी value हम यहाँ पर निकाल लेंगे अफर समार पार से question दिया हुआ है F Y equal to X Q plus 5 X minus 7 then calculate the value of Y 4X is equal to minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and from the forward difference table find the value of Y at X is equal to 6 यह निकालना हमें फ्रेंज इसे लेंगे सरसे पर टेबल बनानी होगी तो टेबल X यहाँ पर X value आएंगी यहाँ पर Y del Y del square Y del Q Y इस तरह से आती जाएंगे फ्रेंज से यह आगे भी हो सकती है आगे हम देखने हैं जरूत पड़ती है नहीं तो डेल Q Y यहाँ पर हो गया है यहाँ पर हम डेल 4Y लिख लेते हैं पर X की value क्या क्या है मारे पर माइनस 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 और हमें 6 पर calculate करनी है तो इस 6 हो गया और फिर यह बराबर हम माइनस 1 पुट करें तो जाए जाए तर्टीन अब यह बराबर हम जीरो पुट करें तो यह जाए माइनस सेविन का वाई बराबर हम यहां पर तो गमाइनस कै अभाइनस माइनस Enough two about करें तो यह जाएगा उपने पास 11 3 पूट करें तो पर जाएगा थर्टीफ में front क्र थेविनि 10 से यह 143 इवं मिल्डील और और सिं समर्म किसम सिंस्पुट कर ruit przysz निकाल सकते लेकर आपने पास दर्व को सेोड़ है गश्या थर्टी मायनस 30 मरें माइस करने माइस 13 जाएगा अपर ढाऊ या जार जाएगा अपर सिवें माइस और इस प्लॉस हो ज्या जाएगा अपर सिक्स इसे यह भेटल यहां पर लिख mercy मैरारा उस जेख भी जैन्म आ फ्याहा का सब्सक्राइब गार किनiliary से तर्टी फ्वाड करते हैं तो ग्रीटू सब्सक्राइब करते हैं तो अब नत्रीट म 첫 से में स्थयों कर दो कि यह थिक्रत्ती त्र Mississippi मिशनना एक और यहां पर आहिए हमारे पास पता नहीं है हमां लेते हैं एक्स तो यहां पर से यहां पर X में से X minus 143 यह आमारे पास value है अब हम निकालते हैं del square Y अफिर डेल square Y निकालते हैं तो यह आ जाएगा यहां पास 0 यहां पर निकालते हैं तो यह 6 यह दिफ्रेंस देखते हैं तो यह आ जाएगा आपने पास friends 20 42 minus 24 equal to 8 66 minus 24 equal to 24 और यहां जाएगा प्रेंस हमारे पास X minus 143 minus 66 यहां जाएगा इसमें से मैं इसको minus क्या है अब फिर हम यहां पर थर्ड में देखते हैं तो यहां जाएगा अपने पास 6 minus 0 तो यहां जाएगा 6 6 minus 6 यह हो जाएगा हमारे पास प्रेंट्स इस्वरी यहां पर भूष जीरो है यह हमारे पास 6 हो गया अब यहां पर देखते हैं तो यह हमारे पास आजाएगा यह पर 12-16 यह 12 था, 12-6 यह 6 हो जाएगा, अब यहां 18 था, 18-12 यह 42-24 एक्वल टू 18 था, यह 18-12 एक्वल टू 16 हो जाएगा, 24-8 एक्वल टू 6, यहां पर भी 6 और इसमें से इसमें से माइनस करेंगे, तो यह जाएगा, अब पास, x-123-66-24 अब फ्रेंस हमने यह निकाल लिया, x-123-66-24 लेकिन यह देखते हैं, सारी टर्म 6, 6 के एक्वल आरे हैं, तो यह भी हमार पास 6 के एक्वल होना चाहिए, तो हम लिख देंगे, x-123-66-24, इक्वल टू 6, यह हो गया है, अब फ्रेंस जब इसको solve करते हैं, तो यह आज आएगा, हमारे पास, 123 यह सब एड हो जाएंगे उद्धा, 6-123-66-24, तो फ्रेंस यह 10-3-9-3-2, तो फ्रेंस 239 आ गया, यह एक्स पराबर, यह हमने मान के चलें, को यह एक्स की चाहिए, कुछ और मानना चाहिए था हमें, क्योंकि यह एक्स प्रेंस अलगे लगे लगे तो इसको एक्स डेस देते हैं, यहां पर एक्स डेस, रेस, एक्स डेस, एक्स डेस देस, एक्स डेस बढ़ाबर 239, फ्रेंस य बढ़ाबर 6 बढ़ा जो यց की एक्स बढ़ाबर 26 बेक्स बढ़ाय लोगे 2-39 होगी, हम यह यह पर यह वेली पुट करके भी हम देख सकते हैं, अगर एक्स प्राबर 6 पुट करेंulative इसमें, तो हो जाएगा अपने पास 239 यह आएगा अब फ्रेंड हम देखते हैं बेक्वर्ड डिफ्रेंस एंड है वेकवर्ड ओपरेटर को यह पढ़ते हैं बेकवर्ड डिफ्रेंस बेकवर्ड ओपरेटर क्या होता है अगर जैसे हमारे हमारे पास y बराबर कोई fx से फलन है और जो x की बैलू है x बराबर बैलू हमारे पास a a प्लस h a प्लस 2h डॉट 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 और इस पर y की बैलू है अपने पास f a f a प्लस h f a प्लस 2h अफरे से बेकवर्ड डिफरेंस क्या होता है बैल डिफरेंस होता है f a plus h minus f a यानि कोई भी h में इसे f a plus h में से माइनस f a कर दिया तो इसी दर f a plus 2h minus f a plus h यह उता है फ्रेंस बैल डिफरेंस से इसको खोड़ सकते f एफ ए यह बैल डिफरेंस है फ्रेंस है इसको इकुल टू यह हो गया f a plus h minus f a इसको लिखेंगे f a f a minus f a minus h यह होता है फ्रेंस डेल f a ब्राबर कि बैकबर्ड डिफ्रेंस टेबल लिए अब फ्रेंस बैकबर्ड डिफ्रेंस टेविल में पर सबसे पहले वह यह वह वह होंगे वह होंगे fx के according उसके बाद यहां पर फर्स्ट ओप्रेटर होगा है डेल fx नेवल नेवला fx यहां नेवला square fx यहां नेवला नेवला q fx और यहां पर एक्स वा सोड़ ए a plus h a plus 2h a plus 3h इस तर इस बेल्य होंगी इस पर हमारे पास f a है मान लेते हैं f a plus h है यह f a plus 2h है f a plus 3h है अप्रेश डेल fx क्या होता है f a plus h minus f is the f a plus h minus f a अब यह नेवला यहां पर नेवला निकालते तो यह हम लिख सकते हैं नेवला f a आप इन दो नोंक बीस में निकालते हैं तो यह होगा f a minus 2h 2h a plus 2h minus f a plus h इसको लिख सकते हैं nेवला equal to यह नेवला होगा f a plus h के सिथिए प्रेंटि यह क्टाहिए माइडल सिर्फिए इसको लिख सकते हैं अप्परिंट के लिए क्या करना होता हम है डेल ॉष यां नेनवला F a प्लस H minus 9 यहां भी निकालते हैं तो hm unf buff Q, F A plus, नेबला Q बरावा देखर नेबला स्क्वेर, F A, A plus H, नेबला F A plus H, माइनस, नेबला, नेबला A plus, नेबला स्क्वेर, F A, यहां फ्रेंस यहां से एक्जामपल लेते हैं,